Hello everyone, welcome to WsCube Tech, myself Deep और हम लोग पढ़ रहे हैं c programming. फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो हम लोग बात करने वाले हैं कि स्ट्रिंग को स्टोर कैसे किया जाता है सी में, ठीक है। तो क्या आ, इसके पीछे कितनी बाइट ऑक्यूपाई होगी, इसके क्या साइज़ रहेगी, किस तरह से इसको स्टोर करता है हमारा कंपाइलर, ये सब कुछ आज हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। स्ट्रिंग आपने दोस्तों अभी तक देखा है कि स्ट्रिंग को हम लोग किस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। तो ये है हमारा स्ट्रिंग, जैसे मैंने लिखा ए बी सी, दोस्तों ये हमारी एक स्ट्रिंग है। अब देखते हैं कि हमारा कंप्यूटर इसको कैसे स्टोर करता है, ठीक है। तो सबसे पहले इसको आप जो कंप्यूटर है इसको वो इस स्ट्रिंग को इसमें कन्वर्ट करेगा, ठीक है। फिर इसको वो स्टोर करेगा इस तरह से। ए को स्टोर करने के लिए सिंगल बाइट, बी को स्टोर करने के लिए सिंगल बाइट, सी को स्टोर करने के लिए सिंगल बाइट, और ये जो है नल करेक्टर, इसको बोलते हैं नल करेक्टर, ठीक है। ये है बैकस्लैश जीरो है ना, ये हमारा नल करेक्टर है, तो इसको भी स्टोर करेगा वो, ठीक है। तो अगर मैं पूछूं कि इस स्ट्रिंग की साइज कितनी, क्योंकि स्ट्रिंग के अंदर हर करेक्टर जो है वो वन बाइट ऑक्यूपाई करता है, ये हमने लास्ट वीडियो में बात करी थी, ठीक है। तो यहाँ पर टोटल इस स्ट्रिंग के अंदर कितने करेक्टर है, टोटल चार करेक्टर है। आपने तीन लिखे हैं, हमने तो यहाँ तीन लिखे, लेकिन कंपाइलर ने इस स्ट्रिंग को इसमें बदल दिया। तो यहाँ कितने करेक्टर है, एक दो तीन, और ये पूरा एक करेक्टर बैकस्लैश एस्केप सीक्वेंस है ना। तो ये एस्केप सीक्वेंस किसकी, नल करेक्टर की है। किसकी है, नल करेक्टर की है। तो ये भी दोस्तों एक करेक्टर होता है जिसको हम लोग नल करेक्टर कहते हैं। तो हमारा कंपाइलर इसको ऐड करेगा, ये फिक्स है हमेशा, ठीक है। ऐसा नहीं कि ऐसा कुछ स्पेशल केस आ जाए तो ये ऐड नहीं होता, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। हमेशा और हमेशा कंपाइलर आंख बंद कर कर स्ट्रिंग की एंड में नल करेक्टर को ऐड कर देगा। तो अल्टीमेटली आपने जो तीन लिखे हैं ए बी सी, अल्टीमेटली हमारा कंपाइलर जो है उसको कितने का बना देगा, चार करेक्टर की स्ट्रिंग बना देगा और फिर इसको स्टोर करेगा। और स्ट्रिंग के अंदर each character will store, each character will take one byte to store, her character एक बाइट लेता है, ठीक है। तो ए की जो बाइनरी होगी वो इस सिंगल बाइट में ऑक्यूपाई हो जाएगी, बी की जो बाइनरी होगी इस वो इस सिंगल बाइट में ऑक्यूपाई हो जाएगी, सी की इसमें हो जाएगी, और नल करेक्टर की जो बाइनरी है वो इसमें ऑक्यूपाई हो जाएगी। तो यहाँ पर हमने टोटल कितनी साइज आई हमें, अगर मैं साइज की बात करूँ तो साइज हमें मिलेगी चार बाइट। कितनी मिलेगी दोस्तों, चार बाइट, ठीक है। अब क्वेश्चन यहाँ पर ये अराइज होता है कि सर ये क्यों ऐड हुआ है, है ना, कंपाइलर आके इसको ऐसा क्यों करता है, ठीक है। तो इसका एक रीजन मैं आपको बता देता हूँ क्या होता है। तो दोस्तों जब हम लोग स्ट्रिंग बनाना शुरू करते हैं तो हम लोग डबल कोट्स लगाते हैं। जैसे आपने डबल कोट्स लगाया तो कंपाइलर को ये पता चल जाता है कि भाई आप एक स्ट्रिंग बनाने वाले हो और जैसे डबल कोट्स बनाए तो यहाँ से स्ट्रिंग शुरू हो गई, ठीक है। पर ये स्ट्रिंग का पार्ट नहीं है, ये सिर्फ फॉर्मेट है, डबल कोट्स जो है ना वो स्ट्रिंग में काउंट नहीं होता, ठीक है। तो जैसे डबल कोट्स लिखते हैं तो एक फॉर्मेट मिल जाता है अपने कंपाइलर को, कंपाइलर को लगता है अच्छा अब मेरी स्ट्रिंग शुरू हो गई है और स्ट्रिंग का मतलब है कि यहाँ पर कोई भी करेक्टर आ सकता है, बोले तो अल्फ़ाबेट, नंबर और सिंबल कुछ भी आ सकता है। तो वो कहता है यस एच आ सकता है क्योंकि एच अल्फ़ाबेट है। वो कहता है यस एट द रेट आ सकता है, ये सिंबल है। वो कहता है यस वन आ सकता है क्योंकि ये अपना नंबर है, तो ये भी करेक्टर, ये भी अलाउड स्ट्रिंग, ये भी स्ट्रिंग का पार्ट है। फिर आपने लिखा हैश, ये भी स्ट्रिंग का पार्ट हो गया। आपने लिखा सिंगल कोट्स, ये भी स्ट्रिंग का पार्ट हो गया, ठीक है। आपने लिखा टू, ये भी स्ट्रिंग का पार्ट हो गया। आपने लिखा डबल कोट्स, तो ये भी एक करेक्टर ही है डबल कोट्स दोस्तों, ये भी स्ट्रिंग का पार्ट बन गया। तो अब क्वेश्चन ये आ रहा है कि ये ओपन तो हो गया लेकिन क्लोज किससे हो, इसको नहीं पता है कि ये इससे क्लोज होना है, क्यों? ये तो इसको सिंपल एक करेक्टर मान रहा है, जैसे दो एक करेक्टर है, सिंगल कोट्स एक करेक्टर है, हैश एक करेक्टर है, वन एक करेक्टर है, वैसे इसको करेक्टर मान रहा है। इसको क्या पता चलेगा कि इस करेक्टर पर मुझे खत्म करना है, ठीक है। क्योंकि ये देखो जैसे डबल कोट्स आता है तो सबके सब ये मान के चलता है कि यहाँ पर अल्फाबेट नंबर सिंबल आ सकते हैं, तो अल्फाबेट नंबर सिंबल आ रहे हैं तो ये सबको करेक्टर मान रहा है और सबको कह रहा है कि ये तो ये सब स्ट्रिंग का पार्ट है, स्ट्रिंग का पार्ट है, स्ट्रिंग का पार्ट है, ठीक है। तो उसको क्या होता है, इसको क्लोज नहीं हो पाता, उसको पता ही नहीं चल पाता स्ट्रिंग खत्म कहाँ हो। तो सबसे बड़ा इशू है कि स्ट्रिंग की जो एंडिंग होती है वो बहुत बड़ा इशू था हमारे लिए, ठीक है। तो डेनिस रिची भाई साहब जिसने सी बनाई थी उनके लिए बड़ा ये इशू था कि यार कैसे कंफर्म कर रहे हैं कि भाई सारे करेक्टर अलाउड होते हैं लेकिन ये अलाउड नहीं करना है, हमें अपनी स्ट्रिंग को यहाँ ख़त्म करना है। कैसे करना होगा ये, कंपाइलर को कैसे पता चलेगा कि यहाँ पर ख़त्म होगी स्ट्रिंग, ठीक है, क्योंकि ये भी करेक्टर ये अलाउड है दोस्तों, कोई भी करेक्टर आ सकता है ना, तो ये डबल कोट्स भी तो करेक्टर वो भी आ गया। तो उसके लिए उन्होंने एक रूल बनाया, उन्होंने कहा कि जब भी सेकंड टाइम, जैसे ये फर्स्ट टाइम आ गया तब तो स्ट्रिंग शुरू हो गई, इसके बाद में अगर कोई भी, भी डबल कोट्स आता है तो वो हमारे स्ट्रिंग का पार्ट नहीं होना चाहिए, वो स्ट्रिंग से एक्सक्लूड होना चाहिए। इसका मतलब है वो चाहते थे कि ये ओपन हो जाए और वो उससे क्लोज हो जाए, ठीक है। तो ये स्ट्रिंग का पार्ट नहीं होगा कि स्ट्रिंग केवल इतनी होगी जो मैं बॉक्स में बना रहा हूँ दोस्तों, ये होगी हमारी स्ट्रिंग, ये केवल वो फॉर्मेट है। तो ये काम कंपाइलर करता कैसे है? अगर आप देखें कंपाइलर को पूछो भाई कंपाइलर तूने ये कैसे किया कि इसको खत्म कर दिया, कंपाइलर अगर आप पूछो कि कंपाइलर तूने इसको करेक्टर क्यों नहीं माना, ये भी तो करेक्टर है, ये स्ट्रिंग का पार्ट क्यों नहीं मान रहा, तो कंपाइलर कहेगा कि मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले आपने जो भी लिखा है, देखो आपने ये जो लिखा है कंपाइलर क्या करता है उसके बिहाइंड द स्क्रीन मैं बताता हूँ, ये तो हमने लिखा है, ये आप लोग, ठीक है, ये कंपाइलर भाई साहब है। कंपाइलर कैसे पढ़ता है उसको देखिएगा ध्यान से। सबसे पहले कहता है ठीक है एच, एच अलाउड है, ए आ सकता है, एट द रेट आ सकता है, वन आ सकता है, हैश आ सकता है, सिंगल कोट्स आ सकता है, टू आ सकता है। और कंपाइलर को लगता है जैसे ही डबल कोट्स आएगा, है ना, तो कंपाइलर डबल कोट्स आने से पहले क्या करेगा, उसको लगता है अब डबल कोट्स आ गया, तो क्या करेगा यहाँ पर नल करेक्टर ऐड कर देगा। क्या ऐड कर देगा दोस्तों, नल करेक्टर ऐड कर देगा, ठीक है। यहाँ नल करेक्टर ऐड हो गया, जैसे नल करेक्टर ऐड हो गया इसके बाद में वो उस करेक्टर को यहाँ रख देगा। अब होता यह है कि स्ट्रिंग जो है खत्म कहाँ होती है, स्ट्रिंग खत्म होती है नल करेक्टर पर। कहाँ खत्म होती है दोस्तों, नल करेक्टर पर खत्म होती है।
ठीक है दोस्तों, तो नील स्ट्रिंग जो है वो आपकी यहाँ इस पर खत्म होगी, ना कि डबल कोट्स पर खत्म होती है दोस्तों, याद रखिएगा। जनरली जब कैंपस में इंटरव्यू होते हैं, जैसे मैंने आज से 12 साल पहले एक इंटरव्यू दिया था, है ना, एक कंपनी, बहुत बड़ी कंपनी है बेंगलुरु की, तो मैंने वहाँ इंटरव्यू दिया था और मुझसे पूछा गया था कि भाई स्ट्रिंग खत्म कहाँ होती है, सिंपल सा क्वेश्चन पूछा गया था उन्होंने, ठीक है। तो मेरे साथ वाले जब मैं जो बाहर आ रहे थे ना इंटरव्यू देकर, तो मैंने उनसे पूछा भाई आपसे क्या क्वेश्चन पूछा। ये जनरली हमारी आदत होती है कि भाई जो इंटरव्यू दे के आ रहा है, ठीक है, तो हम उनसे पूछते हैं कि भाई बताओ बताओ क्या क्वेश्चन पूछे, क्या पूछे। तो एक स्टूडेंट से मैंने पूछा भाई तुझसे क्या पूछा, क्या मुझसे तो पूछा भाई स्ट्रिंग खत्म कहाँ होती है, और मुझे पता चल गया भाई यार ये तो ये वाला क्वेश्चन पूछा, मैं फटाफट सोच रहा हूँ क्या इसका आंसर क्या देना है, कैसे देना है, ठीक है। और जब मेरी टर्न आई, ठीक है, और मैंने उनसे ये भी पूछा था कि यार चलो आपसे आपने क्या आंसर दिया इसका, तो उसने कहा भाई स्ट्रिंग जो है वो डबल कोट्स से शुरू होती है और डबल कोट्स पर खत्म होती है, ठीक है। तो मैंने कहा क्या एक्सप्रेशन थे उसके बंदे के, उन्होंने कहा यार कुछ उन्होंने अच्छा खासा मुंह बना लिया, बस मज़ा नहीं आया, ठीक है। मैं समझ गया कि वो क्या चाहते थे। जब मेरी टर्न आई तो मैंने ये देखा, मुझसे भी सेम क्वेश्चन पूछा गया कि भैया स्ट्रिंग खत्म कहाँ होती है, तो मैंने कहा सर स्ट्रिंग खत्म होती है नल करेक्टर पर। कहाँ खत्म होती है? नल करेक्टर, ना कि डबल कोट्स की एंडिंग, मतलब इसकी एंडिंग में खत्म नहीं होती, वो नल स्ट्रिंग पर खत्म होती है, नल करेक्टर पर खत्म होती है। ये मैं आपको प्रूफ कर देता हूँ। कैसे करूँगा प्रूफ, मैं इसके लिए आपको एक दो एग्जाम्पल भी दूंगा, आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो ये जो नल करेक्टर है ये हमारा कंपाइलर ऐड करता है स्ट्रिंग को खत्म करने के लिए, ताकि स्ट्रिंग हमारे यहीं खत्म हो जाए और ये जो है वो स्ट्रिंग का पार्ट ना बने। तो ये इसका क्लोज पार्ट बन जाता है, तो ये बन जाता है फॉर्मेट, और ये बन गई हमारी स्ट्रिंग। और ये स्ट्रिंग जब सेव होती है तो वो कुछ ऐसे से होगी दोस्तों, H at the rate one hash single quotes two और नल करेक्टर, ये है हमारी स्ट्रिंग। और हर स्ट्रिंग आप देखेंगे, चाहे वो एबीसी देख लें चाहे कोई भी देख लें, वो लास्ट में नल करेक्टर पर खत्म होती है। ये सिर्फ फॉर्मेट बनाता है, ठीक है। तो ये जो नल करेक्टर है वो ऐड इसलिए हुआ है ताकि वो इसको स्ट्रिंग का पार्ट ना माने, इसको वो एक्सक्लूड कर दे। वो ये केवल कैसे पता चलता है कंपाइलर को कि किस करेक्टर के पीछे लगाना है, तो जैसे ही आपका सिंगल कोट्स आ गया है, अब वो जानता है कि नेक्स्ट जो डबल कोट्स आएगा उससे पहले मुझे ऐड करना है। तो यहाँ पे उसको ये भी डाउट नहीं है कि मैं कहीं भी रैंडमली ऐड कर देगा कंपाइलर, नहीं, रैंडम कहीं भी कंपाइलर जो है हमारा वो रैंडमली कहीं भी नल करेक्टर को ऐड नहीं करेगा, वो फिक्स है उसकी पोजीशन कि जो सेकंड आएगा, सेकंड डबल कोट्स है, ये तो फर्स्ट हो गया हमारा, सेकंड जो डबल कोट्स है उससे जस्ट पहले ऐड करेगा। तो हमने लिखा तो ये था, हमारे कंपाइलर ने उसको ऐसा बना दिया और ये चीज़ स्टोर हुई है हमारे मेमोरी के अंदर। तो स्ट्रिंग खत्म कहाँ होती है? नल पर खत्म होती है। अब मैं आपसे दो क्वेश्चन अराइज करता हूँ। नंबर वन, क्या हो जब हमने नल लगा दिया हो, मतलब ये वाला, ठीक है, और दूसरा ये प्रूफ करना है कि वाकई में स्ट्रिंग नल पर खत्म होती है, ठीक है। तो पहले तो ये दोस्तों, अगर मैंने ऐसा लिखा स्ट्रिंग, सपोज करो मैंने ऐसा लिखा प्रिंट एफ, ठीक है, और मैंने यहाँ लिखा एच, ठीक है, ई बैक स्लैश जीरो, और यहाँ मैंने लिख दिया सपोज करो एल और एल और ओ।
ठीक है, अब मैं कहता हूं कि ये कितने में स्टोर हुई है, ठीक है, ध्यान रखिएगा यहाँ पर हम दो क्वेश्चन अरेंज कर रहे हैं कि यार ये जो नल है, चलो मैं यहाँ पर नल यही लगा देता हूँ, एल एल ओ और नल करेक्टर। तो क्वेश्चन ये है कि जब हमने नल करेक्टर लगा दिया है तो क्या कंपाइलर भी लगाएगा? मैंने आपको कहा था कि कंपाइलर तो अंधा है, ठीक है, वो आंख बंद करके उसको तो एक ही पता है कि भाई आपने लिखा हो ना लिखा हो, उसको तो सेकंड दो डबल कोट्स उससे पहले लगाना है। इसका मतलब आपने जो लिखा है दोस्तों वो कंपाइलर इसको इस तरह से पढ़ेगा, ये तो आपने लिखा था, अब वो एक बैकस्लैश जीरो और ऐड कर देगा, तो ये हमारी स्ट्रिंग बनेगी, ठीक है। तो अगर क्या हो जब हमने ऐड किया, हमने ऐड किया तो कोई बात नहीं, कंपाइलर हमने ऐड किया चाहे ना किया हो, कंपाइलर तो ऐड करेगा ही करेगा। नल करेक्टर कब करेगा? डबल कोट से पहले। तो यहाँ तक तो हमने हमने लिखा था और ये कंपाइलर ने लिखा था, ठीक है। तो आपको ऐसा कोई रूल नहीं है कि अगर हमने लिख दिया तो कंपाइलर ने लिखा, कंपाइलर भी लिखेगा दोस्तों, ठीक है। चले यहाँ तक तो हमें क्लियर हो गया हमारी। अब बात करते हैं कि स्ट्रिंग नल तक चलती है, ठीक है। अगर मैं इसको प्रिंट करूं, ठीक है, जैसे कि इसको मैं करता हूं आपके सामने, तो ये क्वेश्चन सॉल्व हो गया कि भाई क्या हो जो हमने लगा दिया, हमने लगा दिया तो भी हमारा कंपाइलर उसको ऐड करेगा। अब मैं आपको ये बता रहा हूं कि अगर हमने ऐसा लिखा हो, ठीक है, ये हमारा एल एल ओ, तो क्या प्रिंट होगा? तो दोस्तों जो स्ट्रिंग है वो नल करेक्टर पर आकर स्टॉप हो जाती है, ठीक है। तो जैसे हमारा प्रिंटफ इसको प्रिंट करेगा तो पहले तो प्रिंट होगा एच, फिर होगा ई, और जैसे इसको नल करेक्टर मिलेगा वो वहीं रुक देगा, आपका आंसर एच ई आएगा बस। ये एल एल ओ प्रिंट नहीं होगा दोस्तों, एल एल ओ प्रिंट नहीं होगा, क्योंकि हमारा प्रिंटफ जानता है कि स्ट्रिंग को कहाँ खत्म करना होता है, नल पर खत्म करना होता है, ठीक है। तो वो कितना प्रिंट करेगा जब तक उसको नल नहीं मिल जाता। तो ये यहाँ से केवल नल तक आने से पहले पहले, मतलब यहाँ तक उसको प्रिंट कर देगा, नल को जैसे आएगा तो वो उसको प्रिंटिंग रोक देगा। तो हमारे पास में ये जो स्ट्रिंग है ये क्या प्रिंट हुई, एच ई प्रिंट हुआ है। आई होप आपको ये समझ में आया होगा कि एक्चुअली में नल करेक्टर का यूज़ जो है वो अगर हम लोग करते हैं, ठीक है, तो हमारे, चाहे हमारा हो चाहे वो हमारे कंपाइलर का हो, तो कंपाइलर ने उसको कैसा पढ़ा है, कंपाइलर ने उसको ऐसा पढ़ा है H E backslash L L O और ये ये है एक्चुअल स्ट्रिंग जो कि हमारी स्टोर हुई है, ठीक है। अब जब प्रिंटिंग करते हैं तो प्रिंटिंग में केवल इसका पता होता है कि भाई नल तक प्रिंट करना है। अब कौन सा नल हमारा है या चाहे कंपाइलर का है उसको नहीं पता, तो वो क्या करेगा, जो पहला नल मिलेगा वहां पर स्टॉप कर देगा, एच प्रिंट हो जाएगा, ई प्रिंट हो जाएगा, और पहला जो नल मिला वहां पर ये रुक जाएगा और आपका जो आंसर आएगा इसका वो आंसर आएगा एच ई। तो जो नल है दोस्तों वो स्ट्रिंग का खत्म करने का काम करता है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है। चलिए अब हम लोग बात कर लेते हैं हमारे स्ट्रिंग की स्टोरेज की। वही स्ट्रिंग जब स्टोर होती है तो कितने बाइट ऑक्यूपाई करती है, ठीक है। तो आपको ये कॉन्सेप्ट क्लियर है। अब हम लोग बात करेंगे स्टोरेज की।
कि स्ट्रिंग को कैसे स्टोर करते हैं, ठीक है। तो अगर मैंने लिखा ऐसा ए बी सी, ठीक है, तो कंपाइलर क्या करेगा, कंपाइलर इसको ऐसा बना देगा ए बी ए, ठीक है, और इसको स्टोर कैसे करेगा, इसको स्टोर करेगा ए बी सी और नल, ठीक है। तो अगर मैं इसकी साइज देखना चाहूँ, जैसे कि मैंने लिखा प्रिंट एफ, प्रिंट एफ और यहाँ लिख दिया परसेंट एल यू और यहाँ लिख दिया साइज ऑफ, ठीक है। थोड़ी सी जगह कम पड़ रही है, मैं यहाँ नीचे लिख देता हूँ प्रिंट एफ, यहाँ हमने लिख दिया एल यू, एल यू होता है लॉन्ग अनसाइंड इंटीजर, ठीक है भाई, जो कि साइज ऑफ के लिए होता है। साइज ऑफ हमेशा आपको एक साइज देता है जो कि हमेशा लॉन्ग अनसाइंड में होती है। और यहाँ मैंने लिख दिया है ए बी सी, इसका मतलब हमें इस स्ट्रिंग की क्या देखनी है, साइज देखनी है कि ये स्ट्रिंग कितनी बाइट ले रही है। तो आपने तो ये लिखा है, लेकिन आप जानते हो कंपाइलर इसको कैसे पढ़ेगा, कंपाइलर इसको इस स्ट्रिंग को वो ऐसा कर देगा ए बी सी और नल, ठीक है, कंपाइलर इसको ऐसा कर देगा। अब काउंट करो कितने करेक्टर है, तो करेक्टर है वन टू थ्री और फोर, तो इसका आंसर आएगा फोर। इसका मतलब आपने जितने भी करेक्टर लिखे हैं, आपने लिखे हैं एन करेक्टर, तो उससे आपको प्लस वन ही मिलने वाला है दोस्तों, ठीक है। तो ये होती है स्ट्रिंग की साइज के एन प्लस वन। एन क्या है, वो सारे करेक्टर जो हमने लिखे हैं, और वन क्या है, जो कि कंपाइलर ने एक नल करेक्टर ऐड किया, उसके बारे में हम लोग बात कर रहे हैं वन। तो अगर मैं इसकी साइज पूछूं तो साइज क्या है इसकी, साइज इसकी होगी एन प्लस वन। बोले तो तीन करेक्टर हमने लिखे हैं, तो हम लोग जानते हैं कि एक करेक्टर और ऐड होगा तो इसका आंसर क्या आएगा, चार आएगा, तीन प्लस एक चार। आई होप आपको स्ट्रिंग की साइज को लेकर बिल्कुल डाउट नहीं है कि स्ट्रिंग की साइज क्या होती है और कैसे स्टोर होती है। जो भी आपने स्ट्रिंग लिखी है उसमें कंपाइलर कुछ एडिशन करेगा, उसके बाद में स्टोर किया जाएगा, ठीक है। और हर करेक्टर जो है, हर करेक्टर एक बाइट में स्टोर होता है। तो अगर हमारे पास चार करेक्टर है तो चार बाइट में स्टोर होगा, ठीक है भाई। तो ये तो है स्ट्रिंग के स्टोरेज को लेकर के स्ट्रिंग कैसे स्टोर होती है, ठीक है। और कंपाइलर हमारा बैक स्लैश जीरो, जिसको हम लोग कहते हैं नल करेक्टर्स को क्यों ऐड करता है, ताकि वो स्ट्रिंग को खत्म कर सके। अब मैं थोड़ा सा आपको कुछ कॉम्पिटिशन लेवल पर आने वाले क्वेश्चन के करवाता हूँ एक दो, ठीक है, ताकि आपको और बेटर ढंग से इस कॉन्सेप्ट को क्लियर किया जा सके। इसको थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा दोस्तों, स्ट्रिंग को प्रिंट कैसे करते हैं हम लोग, ठीक है। प्रिंटिंग स्ट्रिंग, मैं यहाँ पर करता हूँ प्रिंट कैसे करें, प्रिंटिंग ऑफ स्ट्रिंग, ठीक है दोस्तों, उसको देखते हैं कैसा होता है। तो प्रिंट एफ के अंदर हम ऐसा लिखेंगे तो भी प्रिंट हो जाएगा हेलो, ठीक है, ओके। अब प्रिंट एफ की एक और फॉर्म होती है जिसको हम लोग ऐसा लिखते हैं, ठीक है, जैसे मैंने यहाँ लिखा पाँच, तो पाँच क्या है भाई, एक इंटीजर है। इंटीजर के लिए हम लोग क्या लगाते हैं, परसेंट डी लगाते हैं, तो हमें पाँच मिलेगा, है ना। उसी तरह से मैं यहाँ लिखता हूँ स्ट्रिंग, क्या लिखता हूँ दोस्तों, यहाँ लिखता हूँ स्ट्रिंग हेलो।
अब स्ट्रिंग को प्रिंट करने के लिए हमें क्या चाहिए होता है? तो डी तो लगा नहीं सकते हैं, है ना? तो हमें स्ट्रिंग को प्रिंट करने के लिए क्या चाहिए होता है? एस चाहिए होता है। ये हमारा कन्वर्जन स्पेसिफायर जो कि इस स्ट्रिंग को प्रिंट करने के लिए होता है। तो प्रिंटिंग अगर करना चाहते हैं स्ट्रिंग की तो हम लोग ऐसे भी स्ट्रिंग को प्रिंट कर सकते हैं प्रिंट के अंदर, और चाहे तो ऐसे भी कर सकते हैं। यहाँ पर हमें क्या मिलेगा, ये जो पूरी स्ट्रिंग है इसको प्रिंट करने के लिए हमने क्या यूज़ किया है, परसेंट एस, एस बोले तो स्ट्रिंग, ठीक है। तो यहाँ पर आउटपुट क्या आएगा, हेलो। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर कोई फर्क नहीं है। यहाँ पर बस ये है कि जिस तरह से हमने इसको तो बहुत बार यूज़ किया ना दोस्तों, यहाँ पर हमने इंटीजर लिया है, फ्लोट लिया, डबल लिया, उसके अकॉर्डिंग हम लोग कन्वर्जन स्पेसिफाई लगाते हैं। उस तरह से मैंने यहाँ पर स्ट्रिंग ले ली है, उसका कन्वर्जन स्पेसिफाई यहाँ पर लगा दिया है, ठीक है। चलिए अब मैं इसमें क्वेश्चन बनाता हूँ अच्छे कि इससे किस तरह के क्वेश्चन बन सकते हैं, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं, ये थोड़ा सा सिंपल दे रहा हूँ, ठीक है। परसेंट एस और आपने यहाँ पर लिख दिया है ए बी सी, तो आप कहेंगे सर ये जो भी स्ट्रिंग है उसको ये एस प्रिंट कर देगा, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर क्या आ जाएगा, ए बी सी। क्लियर है। चले प्रिंट एफ, अब मैं लगाता हूँ साइज ऑफ, ठीक है। और चाहो तो मैं इसमें, चलो ये थोड़ा सा आ, अपन इसमें कुछ चेंजेस कर लेते हैं, ये बैकस्लैश जीरो। अगर मैं पूछूँ इसका आंसर क्या है, तो इसका आंसर क्या होगा, ए बी। आप जानते हो स्ट्रिंग जब तक चलती है जब तक कि उसके नल करेक्टर नहीं आ जाता। ये आपका नल करेक्टर आपने डाला था, इसके ये स्ट्रिंग यहीं रुक जाएगी। अगर मैं इसकी साइज देखूं, ठीक है, size of size of A B backslash zero और सी, तो इसकी साइज क्या होगी वो आपको बतानी है। तो दोस्तों साइज क्या होगी, तो पहले तो इसको हम लोग स्टोर करके देख लेते हैं। तो आपने लिखा ए बी, ये आपने जो भी लिखा है हमारा कंपाइलर उसमें ऐड करेगा और चेक करेगा कितने हमारे पास में करेक्टर है। तो एक करेक्टर ए हो गया, बी हो गया, बैकस्लैश हो गया, ये हो गया और ये हो गया। तो एक दो तीन चार पाँच, तो हमारे पास टोटल पांच करेक्टर दोस्तों। चार तो आपने लिखे और एक उसने ऐड किया पांच। तो स्ट्रिंग तो पांच, ये आंसर देगा पांच बाइट। तो यहाँ पर स्ट्रिंग तो पूरी ये स्टोर हुई है, लेकिन प्रिंट कहाँ तक होगा, स्ट्रिंग को एंड कहाँ तक मानेंगे, स्ट्रिंग को एंड मानेंगे जब तक नल नहीं आता। तो अगर मैं इसको प्रिंट करता हूँ तो ये केवल प्रिंट ए बी होगा, जबकि स्टोर ये पूरा हुआ था। इसका थोड़ा सा ध्यान रखना होता है दोस्तों। स्ट्रिंग खत्म कहाँ होती है, स्ट्रिंग खत्म होती है भाई, ये तो स्टोर हो गई। अब जब प्रिंटफ इसको प्रिंट करेगा तो उनको नहीं पता कि स्ट्रिंग को कहाँ तक चलना है, उनको पता है कि भाई मुझे तो प्रिंटिंग करनी है जब तक नल ना मिल जाए, नल पर मेरी स्ट्रिंग खत्म होती है। तो जैसे वो प्रिंटिंग करेगा ए की बी की, और जैसे नल आएगा तो रुक जाएगा। अब डजेंट मैटर वो नल हमारा है चाहे वो कंपाइलर का हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो इन दोनों क्वेश्चन को थोड़ा सा ध्यान से देख लीजिएगा। बड़े जो बिगनर्स हैं उनसे मैं रिक्वेस्ट करता हूँ थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा। यहाँ पर एक तो बात हो रही है कि स्ट्रिंग को स्टोर कितने बाइट में किया गया है, ठीक है। और एक है कि जब स्ट्रिंग को प्रिंट करना शुरू किया तो प्रिंट कहाँ तक होगी, जहाँ तक स्ट्रिंग चलेगी, मतलब जहाँ तक हमारा नल नहीं मिल जाता। तो प्रिंटिंग होती है नल तक। और स्ट्रिंग स्टोर कैसे होती है, वो स्टोर ऐसे होती है हमेशा। तो जो भी आपने कैरेक्टर लिखे उसमें प्लस वन ऐड कर दीजिएगा, वो हमेशा फिक्स रहेगा कि जितने कैरेक्टर हमने लिखे उसमें प्लस वन ऐड कीजिएगा, वो आपकी साइज आ जाएगी। तो हमने यहाँ पर कैरेक्टर लिखे एक दो तीन और चार, चार लिखे तो उसकी साइज पाँच ही आएगी दोस्तों। अब जब प्रिंट करते हैं तो प्रिंट तब तक होगा जब तक उसको नल नहीं मिल जाता, तो नल मिलते ही वो क्या कर देगा, रोक देगा। इसका मतलब इसका आंसर क्या आएगा, ए बी, अगर इसको हम लोग प्रिंट करें तो। तो दोस्तों ये तो था हमारा स्ट्रिंग को स्टोरेज करने को लेकर, स्ट्रिंग को ख़त्म कैसे करते हैं, स्ट्रिंग की साइज कैसे फाइंड आउट करते हैं, इस पर छोटा सा वीडियो। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। उसी तरह से नेक्स्ट वीडियो में दोबारा एक नए टॉपिक के साथ दोबारा मिलेंगे हम लोग। तब तक के लिए थैंक यू.